नमस्कार, IndiaTV Cricket पर आपका बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी। आज दिन है रविवार, चल रहा है चेन्नई के चेपॉक स्टेडियम में दूसरा टेस्ट मैच और दूसरा दिन और दूसरी आ, दूसरा जो सेशन है वो भी खत्म हो चुका है और स्कोर है स्कोर बोर्ड पर 106 रन आठ विकेट के नुकसान पर। हालांकि जब इंडिया का फर्स्ट सेशन चल रहा था तब स्कोर था 106 रन। बहरहाल इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ मौजूद है हमारे cricket एक्सपर्ट सिद्धार्थ वर्मा, साथ ही मेरे साथ हमारे आ, आ, cricket कॉरेस्पॉन्डेंट वैभव बोला भी जुड़ चुके हैं। आप दोनों का बहुत स्वागत है। आ, मैं ये मौका लेना चाहूंगी कहने के लिए कि सिद्धार्थ, वैभव की प्रिडिक्शंस जो है ना बहुत दमदार काम कर रही है। आपने क्या एक्सपेक्ट किया था England के प्लेयर से सेकंड सेशन में और आप England को कहाँ देख रहे हैं?
देखिए, जिस तरह से हमने कल भी इस बारे में बात की, विकेट बहुत ही कठिन है और इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब बेन स्टोक्स जिस तरह से आउट हुए हैं, अगर आप देखेंगे कि उनके बैट और बॉल में इतना कम से कम आधे फीट से भी ज़्यादा गैप था जैसे वो आउट हुए हैं, तो उन्होंने ये मिसरीड किया बॉल को।
हाँ,
आ, आसान नहीं है इस विकेट पे खेलना और हमारे बॉलर्स को बहुत ज़्यादा वो काबिल तारीफ़ हैं, खासकर Ashwin और अक्षर, इन्होंने अपनी लाइन एंड लेंथ बरकरार रखी है। आप ये भी ध्यान रखिए कि विकेट उनको मदद दे रही है, पर उसके बाद भी बॉलिंग तो करनी पड़ेगी, तो उन्होंने बहुत अच्छे एक टप्पे पे बॉल डाली है जिसका नतीजा इंडिया टीम को मिला है।
बिल्कुल। और हमारे प्रिडिक्शन गुरु क्या कहेंगे?
देखिए ज्योत्सना, हम बात तो यही कर रहे थे कि देखिए शुरुआत में जब आपके पहले सेशन में टोटल मिलाकर आठ विकेट गिरे थे तो आप जरूर एक्सपेक्ट कर रहे थे कि दूसरे सेशन में भी जो भारतीय गेंदबाज है वो अच्छी गेंदबाजी करेंगे और कम से कम आपको चार विकेट जरूर लेके देंगे।
<laughs> जी।
अगर वो अगर जो एक पार्टनरशिप बहुत अच्छी हो गई पोप और फोक्स के बीच में, अगर वो पार्टनरशिप भी नहीं होती तो आप जरूर एक्सपेक्ट कर रही थी कि जिस तरीके से हम पहले भी बात कर रहे थे कि England की जो टीम थी वो दूसरे सेशन में ही ऑल आउट हो जाती, लेकिन थोड़ी अच्छी बल्लेबाजी बीच में हमें देखने को मिली, एक अच्छी पार्टनरशिप भी हुई।
जी। हम्म
लेकिन हम कहते हैं ना कि थोड़ा Ashwin को आराम दिया गया था, तो जितना आराम दिया गया उतने में थोड़ी सी राहत की सांस ली England के जितने भी बल्लेबाज थे। लेकिन जैसे ही एक बार Ashwin फिर वापस आए तो फिर आप देख सकते हैं कि आठ विकेट हो चुके हैं और अब एक्सपेक्ट आप यही करेंगे कि अगले सेशन में शुरुआत के पंद्रह बीस मिनट के खेल में आपको आप England को ऑल आउट कर देंगे।
हाँ,
और फिर सिद्धार्थ, आपको क्या लगता है कि क्या इंडिया फॉलो ऑन देगी England को, अगर फॉलो ऑन की नौबत आती है तो?
मैं भी यही पूछने वाली थी।
देखिए, इसमें फॉलो ऑन देने की बात लगती नहीं है मुझे, क्योंकि इंडिया के पास समय बहुत है, अभी तीन दिन से ज़्यादा का खेल बचा हुआ है, तो इंडिया अपने बॉलर्स को थोड़ा रेस्ट देना भी चाहेगी और वो सबके लिए सब फ्रेश बॉडी से आएंगे।
<laughs>
तो अभी मुझे लगता है कि इंडियन टीम बैटिंग करेगी, अगर उनको छब्बीस रन से पहले आउट कर भी लिया, ताकि चौथी इनिंग में विकेट और ख़राब हो जाएगी, तो इंडियन बॉलर्स के लिए England बैट्समैन को आउट करना पहले से भी और आसान हो जाएगा।
आसान हो जाएगा। अच्छा देखिए, फॉलो ऑन के तो उम्मीद और संकेत लग नहीं रहे हैं सिद्धार्थ। जिस तरीके से मैं वापस बॉलर्स की बात करूं, अपने बल्लेबाजों की बात करूं, तो इस टेस्ट में जो एक फैक्टर काम आ रहा है वो है आर फैक्टर। मैं सुबह भी इस बात का जिक्र कर रही थी, आप Rohit शर्मा को देख लीजिए, रहाणे को देख लीजिए, ऋषभ पंत को देख लीजिए, r Ashwin को देख लीजिए और अक्षर के नाम में भी आर आता है। <laughs> बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस। तो इन सब की क्यूमुलेटिव परफॉर्मेंस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, पूरा एक प्लान के साथ इंडियन टीम खेली है और खाली विराट कोहली कप्तान इस चीज़ से खुश नहीं होंगे, पूरी टीम मैनेजमेंट इस चीज़ से बहुत खुश होगी।
जी।
जैसे ऑस्ट्रेलिया में इंडियन टीम ने पहला मैच हारा, पहला टेस्ट मैच हारा, उसके बाद टेस्ट सीरीज़ में अपनी वापसी की और सीरीज़ जीत के लाए, वैसा ही कुछ हमें यहाँ देखने को मिल रहा है।
हाँ। हम्म।
हम पहला मैच हारे और दूसरा मैच कोई चांस ही नहीं है कि इंडियन टीम में मैच नहीं जीतेगी, और उसके बाद बड़ा दिलचस्प हो जाएगा बाकी दो मैचों में।
हम्म।
एक नए मैदान पे दो मैच होने वाले हैं, तो उस पर खेल देखने में बहुत मज़ा आने वाला है।
वैभव, r Ashwin ने हरभजन सिंह का रिकॉर्ड तोड़ दिया है और दो सौ छियासठ विकेट उन्होंने कुल ले लिए हैं।
देखिए, भारत में अगर हम बात करें, जो आप जिस रिकॉर्ड की बात करें कि भारत में सबसे ज़्यादा विकेट उनसे आगे सिर्फ अब इस रिकॉर्ड का अगर हम बात करें कपिल पाजी हैं, वो इस रिकॉर्ड में सबसे ऊपर इस समय चल रहे हैं।
हाँ।
अनिल कुंबले की अगर अनिल कुंबले अनिल कुंबले इस भारत में सबसे ज़्यादा जो विकेट्स हैं अनिल कुंबले के हैं, वो इस रिकॉर्ड में उस पर आके उस पर उनसे आगे हैं।
अनिल कुंबले हैं, 600 कुछ विकेट्स हैं। हाँ। हम्म। और दूसरे नंबर पे r Ashwin.
तो दूसरे नंबर पे आपके Ashwin आ चुके हैं। और देखिए, पिछले अगर मैं बात करूं जिस तरीके से 40-50 जो टेस्ट मैच r Ashwin ने जो भारत में खेले हैं, उनको उस तरीके की विकेट्स मिली हैं जिसपे जो स्पिन गेंदबाज है काफ़ी ज़्यादा मदद रही है।
जी।
और Ashwin की अगर हम गेंदबाजी की बात करें, देखिए पहला टेस्ट मैच में भी विकेट उतना अगर स्पिन गेंदबाजों की हम बात करें इतनी मदद नहीं मिल रही थी, लेकिन फिर भी r Ashwin के खाते में अच्छी खासी विकेट आई थी।
हाँ।
और जिस स्पीड के साथ वो आगे चल रहे हैं, तो जब उनका करियर एंड होगा, अगर मान के चलिए और 20-30 टेस्ट मैच वो खेलते हैं इस करियर में अपने, तो इंडिया के सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले वो गेंदबाज भी बन सकते हैं।
14 तो इसी मैच में हो गए।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वैभव ने, वैभव जिस तरह से बात कर रहे हैं Ashwin के बारे में, Ashwin की अगर फिटनेस ठीक रही तो Ashwin बहुत लंबा खेल सकते हैं।
हाँ। हम्म।
सिर्फ मुझे पर्सनली जो इशू लगता है उनके फिटनेस को लेके रखता है, और टैलेंट बैटिंग में बॉलिंग में उनके पास भरपूर टैलेंट है और वो लगातार टीम को जिताने में लगे रहते हैं, और यही उन्होंने आज भी दिखाया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
उन्होंने लगातार उनके साथ साथ वो जिस तरह से बाकी स्पिनर्स को भी मेंटोर कर रहे हैं, अक्षर ने भी बहुत अच्छी महत्वपूर्ण दो विकेट लिए हैं अभी तक, तो मुझे लगता है कि ये इस सीरीज़ में Ashwin का एक बहुत बड़ा योगदान होने वाला
हाँ। हम्म। हाँ।
और
है।
सिद्धार्थ, मेरा एक सवाल, वैभव मैं आपके पास भी आऊंगी। सिद्धार्थ, मेरा एक सवाल, क्योंकि हम Ashwin की बात कर रहे हैं, मुझे लगता है कि इस सवाल को चर्चा में ज़रूर शामिल करना चाहिए। जिस तरीके से मैं मैच देख रही थी, बहुत अच्छी बॉलिंग वो कर रहे हैं, विकेट्स बहुत अच्छे निकाल रहे हैं, जैसा कि वैभव भी कह रहे थे कि आने वाले वक्त में हाईएस्ट विकेट्स टेकर भी वो बन सकते हैं। लेकिन हमने देखा कि बहुत सारे रिव्यूज वेस्ट हुए हैं, ज़्यादातर वो जो Ashwin बहुत जोर देते हैं कि डीआरएस लीजिए, डीआरएस लीजिए, आपको लगता है कि कहीं वो रिव्यू रीड करने में थोड़ी दिक्कत ज़रूर है?
देखिए, ये वो एक सीनियर प्लेयर हैं, तो जब वो Ashwin अगर कैप्टन विराट कोहली को बोलते हैं रिव्यू लेने के लिए, तो विराट कोहली के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा वो रिव्यू नहीं लेना।
हाँ। हाँ।
हाँ, ये ज़रूर है एज अ बॉलर वो रिव्यू के लिए बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं, तो बहुत जल्दी वो रिव्यू मांग लेते हैं और यही कारण है कि बहुत ज़्यादा रिव्यू इंडिया गंवा चुका है अभी तक।
हाँ।
और ज्योत्सना, मैं आपको नहीं, मैं बिल्कुल आप, आपको बताऊं, इसे अंपायर डिसीजन रिव्यू सिस्टम नहीं, धोनी रिव्यू सिस्टम कहा जाने लग गया था कि
धोनी की कमी खलती है रिव्यूज में? <laughs> जी बिल्कुल।
करेक्ट।
जिस तरीके से जो धोनी के फैसले होते थे बहुत सटीक होते थे। देखिए जो गेंदबाज होता है वो तो हर गेंद पर चाहता है कि आप डीआरएस लीजिए, वो हमेशा ये चाहता है कि उसको विकेट मिले, लेकिन इसमें आपको जो कप्तान है उनका रोल थोड़ा सा अहम होता है।
हाँ, लेकिन इतनी डीआरएस होती नहीं है ना। हाँ
और जो विराट की भी एक अगर हम बात करें जो शैली है वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं। जिस तरीके से अगर हम बात करें Ashwin है, जो जितने भी गेंदबाज हैं, तो थोड़ा सा कप्तान को भी अभी समझना होगा कि देखिए गेंदबाज तो हर गेंद पे आपसे कहेगा रिव्यू लेने के लिए, लेकिन आपको ये ध्यान देना होगा कि आप ऋषभ पंत से सलाह लें, Rohit शर्मा आपके जो सीनियर खिलाड़ी हैं, अजिंक्य रहाणे, इन सबसे बात करके आप ये डिसीजन लें।
हम्म कि डीआरएस लीजिए। हम्म हम्म हम्म
क्योंकि ऐसा देखिए England की अगर मैं बात करूं, एशेज में ऐसा ही एक फैसला था कि England ऑस्ट्रेलिया के पास डिसीजन लेने के लिए नहीं बचा था और बेन स्टोक्स क्लियर आउट थे, लेकिन वहां से बेन स्टोक्स ने आसानी से मैच को जितवा दिया था।
हम्म जी हाँ।
तो जो रिव्यू सिस्टम जो आपको मिला ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अब तो इसकी संख्या भी बढ़ गई है। पहले आपको दो मिला करते थे, अब ये तीन हो चुके हैं।
हम्म
तो कोशिश यही होनी चाहिए कप्तान की, देखिए जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना लें, क्योंकि कई बार ऐसा भी हो सकता है कि जो आपके पास अगर अब रिव्यू खत्म हो चुके हैं और मानिए कोई ऐसा फैसला जो अंपायर ओवर टर्न कर दे, आपको लगे कि ये आउट हो सकता था, तब आप एकदम खाली हाथ रहेंगे, तब आपके पास कोई भी डिसीजन नहीं रहेगा लेने के लिए।
अच्छा, एक बहुत अहम, हाँ जी सिद्धार्थ, हाँ
देखिए वैभव वैभव बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इसमें सबसे जो महत्वपूर्ण जो भूमिका रहनी चाहिए वो विकेट कीपर की रहती है। ऋषभ पंत ने भी पिछले कुछ समय में बहुत अच्छे डिसीजन नहीं लिए हैं रिव्यू लेने में, पर जैसा ज्योत्सना आप कह रही थी, मुझे लगता है कि धोनी से इन पूरी टीम को एक क्लास लेनी चाहिए और दो चार अच्छे सेशन होने चाहिए जिसमें धोनी इनको सिखाए और इंडियन टीम सीखे उससे।
हम्म हम्म और एक हाँ और एक बहुत अच्छा कैच भी ऋषभ पंत ने आज पकड़ा है, जिसकी वजह से मेरे ख्याल से सिराज ने इस मैच में अपना खाता खोला।
बिल्कुल ठीक बात कह रहे हैं। और वो कैच ही नहीं, जिस तरह से कल शाम से ऋषभ पंत बैटिंग कर रहे हैं, इतनी इतनी महत्वपूर्ण भूमिका में वो बैटिंग कर रहे थे और आखिर में बाकी तो जो बैट्समैन उनके साथ साथ दे रहे थे वो अच्छी बॉल पे या विकेट की वजह से आउट हो गए, पर सिराज ने आखिर में गलती करी और वो शॉट खेला, नहीं तो मुझे लगता है वहाँ से और ती, तीस चालीस रन ऋषभ पंत जोड़ सकते थे।
हम्म बैटिंग कर रहे हैं। हाँ।
वो सत्तावन रन उनके, वो करीब मुझे लगता है कि वो सौ रन से भी अधिक थे।
और सिद्धार्थ देखिए जिस तरीके से हमने बात की, अक्षर पटेल को काफी सफलता मिली, Ashwin को विकेट्स मिली, लेकिन कुलदीप का हमने देखा, देखिए वो दोनों जो गेंदबाज हैं वो फिंगर स्पिनर्स हैं और कुलदीप रिस्ट स्पिनर्स हैं, तो इतनी ऐसी विकेट पे क्या आपको लगता है कि जो रिस्ट स्पिनर का इंपैक्ट है वो कम हो जाता है?
आ, थोड़ा फ़र्क पड़ता है वैभव, बिल्कुल आपने टेक्निकली बहुत अच्छा सवाल पूछा और इसमें आ, क्योंकि विकेट ऑलरेडी बड़ा स्लो है, तो ऐसे में जो तेज़ बॉलर हैं जैसे अक्षर और Ashwin हैं, तो वो अगर बॉलिंग करते हैं तो बैट्समैन के लिए आगे या पीछे जाने में बहुत कठिनाई होती है। और वहीं अगर हम कुलदीप को देखें, कुलदीप उनसे थोड़ा सा स्लो हैं, तो बैट्समैन वो पीछे जाके और या आगे आके वो खेल सकते हैं।
इसीलिए अभी तक कुलदीप को सफलता अच्छे से नहीं मिली है। पर कुछ नहीं पता, अभी अभी दो विकेट पहली इनिंग में है और कुल मिला के बारह विकेट हैं, कुछ नहीं पता, हो सकता है कुलदीप
तो किन
अच्छा,
भी कुछ एक बड़ा भूमिका निभाए।
किन चीज़ों पे वो काम कर सकते हैं आपको लगता है? ऐसे देखिए, कुलदीप के बारे में लगातार बात हो रही थी, उन्हें मौका भी मिला और जिस तरीके से छह ओवर उन्होंने गेंदबाजी की, तो आपके हिसाब से आप खुद एक क्रिकेटर रहे हैं तो आप कुलदीप को क्या एडवाइस करेंगे कि किन चीज़ों पे उन्हें ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है ऐसे विकेट्स पे जहां पर जो ज़्यादा विकेट फ्लैट ना हो और जो आपको थोड़ा सा आगे रखनी है गेंद, तो क्या आप एडवाइस करेंगे कुलदीप को?
मौका मिला है।
देखिए, मुझे लगता है कुलदीप को जो मौका दिया है वो बिल्कुल सही दिया और थोड़ा सा कुलदीप हर मैच में और हर विकेट के हिसाब से अपने आप को ढाल पाएँ, ऐसा हर बॉलर के लिए आसान नहीं होता। ये चीज़ मैंने बड़ी बखूबी देखी है Ashwin में और जडेजा भी बहुत अच्छा करते हैं। जडेजा विकेट के हिसाब से अपनी बॉलिंग की स्पीड चेंज कर लेते हैं। Ashwin अभी तक कर पाते हैं इसको बहुत अच्छे से, पर कुलदीप क्योंकि टेस्ट cricket में शायद थोड़े नए हैं और वो ज़्यादातर वनडे टी ट्वेंटी खेलते हैं, अभी तक इस चीज़ को चेंज करने में, अपनी बॉलिंग स्पीड चेंज करने में उनको कठिनाई हो रही है। पर ऐसे में अगर थोड़ा सा वो तेज़ डालेंगे तो उनको सफलता ज़्यादा मिलेगी।
मतलब सिद्धार्थ, आप ये कह रहे हैं कि टेस्ट में आ, हमारे चाइना मैन कुलदीप यादव का टेस्ट चल रहा है और थोड़ी सी और मेहनत की ज़रूरत है ताकि आप अपनी स्पीड को और बढ़ाएं और विकेट के हिसाब से अपनी स्पीड बदलें। अच्छा, अब प्रिडिक्शंस पर आ जाते हैं, तो आपको क्या लग रहा है कि अब किस तरीके से रहने वाला है तीसरा सेशन? आपसे शुरुआत में करूंगी सिद्धार्थ।
बहुत जल्दी मुझे लगता है दो विकेट इनके चले, England टीम लूज़ कर लेगी, फर्स्ट इनिंग में ये ऑल आउट हो जाएंगे।
हम्म,
और मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि इंडियन टीम खुद बैटिंग करेगी, आज ही बैटिंग करेगी और कल भी कम से कम आराम से बैटिंग करेगी क्योंकि समय बहुत ज़्यादा है।
आज ही। हाँ,
लंच तक या हो सकता है टी तक भी बैटिंग कर पाएँ तो करेंगे, क्योंकि बहुत कल अगर टी तक भी बैटिंग करते हैं तो उसके बाद भी इंडियन टीम के पास सात सेशन है England को आउट करने के।
हम्म,
तो मुझे लगता है कि वो इंडियन टीम बैटिंग करेगी ताकि बॉलर्स को रेस्ट मिले और बॉलर्स अपने पूरे तैयार होके आएँ और जल्दी से England टीम को आउट करेंगे।
तो कितना एग्रीगेट आपको लगता है अगर टीम इंडिया कल, जैसा कि आप कह रहे हैं कल तक बैटिंग करती है, क्या एग्रीगेट आप देख रहे हैं रनों का?
अगर इंडियन टीम बैटिंग करती है आज ही, मुझे लगता है बैटिंग शुरू कर देगी और कल टी तक आराम से 200 रन इंडियन टीम बनाएगी।
हाँ,
तो करीब करीब जो इंडियन टीम England टीम को स्कोर टारगेट मिलेगा वो 400 के आसपास का मिलेगा।
अच्छा, मतलब पाँच। अच्छा वैभव, मेरा यही सवाल आपसे, आ, आ, आपको क्या लगता है England के खिलाड़ी क्या इस सेशन में टिक पाएंगे या टीम इंडिया की बैटिंग आ जाएगी, कितना स्कोर वो बना पाएंगे और कल के लिए आपकी क्या प्रिडिक्शंस हैं?
देखिए, सिद्धार्थ ने जो प्रेडिक्शन की होना वही है और उसी तरीके से इंडियन टीम भी आगे जाएगी, लेकिन मैं थोड़ा सा चाहूंगा कि अगर आपको गेम को थोड़ा सा और रोमांचक बनाना है तो सिद्धार्थ आपको नहीं लगता कि देखिए जो आपने कहा मैं बिल्कुल मान रहा हूँ वही होगा कि इंडियन टीम बहुत जल्दी इनको दोनों विकेट लेगी और एकदम से आप फिर बल्लेबाजी करनी आएगी, क्योंकि आप चौथी पारी में बल्लेबाजी नहीं करना चाहते, लेकिन क्या आप England को एक मैसेज नहीं देना चाहेंगे कि हम आपसे डरते नहीं हैं और हम आपको एकदम जैसे कहते हैं गोइंग फॉर किल, कि हम किल के जा रहे हैं, अगर आप फॉलो उनको देते हैं तो?
हम्म, हाँ,
नहीं, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। मानसिक रूप से अगर देखा जाए, अगर जैसे दो मैच और बचे हैं, हम ये बात करें कि क्या करना चाहिए और क्या करेगी, ये एक बहुत ही बोल्ड मूव होगा अगर इंडियन टीम फॉलो ऑन देती है England को और उससे एक और अच्छी बात ये हो सकती है कि हो सकता है इनिंग डिफीट से हरा दे, जो England के मानसिक रूप से उनको बहुत तंग करने वाली है बचे हुए दो मैचों में।
तो आप एज अ cricket एडवाइस अगर एक करें तो क्या करेंगे इंडियन टीम को, जो क्या?
अच्छा, और आपको ऐसा लगता है कि क्या इस तरह का रिस्क टीम इंडिया अभी लेगी?
आ, लेगी, मुझे लगता है कम चांसेस है लेगी।
हाँ।
मुझे लगता नहीं है कि फॉलो ऑन देंगे। मुझे लगता है कि इंडियन टीम थोड़ा बैटिंग करेगी और फोर्थ इनिंग England को ही खिलाना चाहेगी।
जी।
और अगर इंडिया के पास मुझे लग रहा है कि 300 के आसपास रनों की लीड होती, जो आज आप ऑलमोस्ट 330 के आसपास ऑल आउट हो गए, अगर आप वो 400 पे आप 400 रन बनाए होते आपने और आपको जो 300 रन के आसपास की बढ़त मिलती, फिर शायद एक बार इंडियन टीम ये रिस्क जरूर ले सकती थी। लेकिन अब जो थोड़ा सा माइंडसेट है, देखिए आप सीरीज में एक जीरो से पिछड़ रहे हैं, अगर आप सीरीज में एक शून्य से आगे होते तब आप जरूर ये फैसला ले सकते
हम्म। हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल यही कारण है वैभव जो आपने बोला, क्योंकि इंडियन टीम पहला मैच हार चुकी है।
थे। बिल्कुल,
बिल्कुल।
अगर पहला मैच जीती होती तो जैसा आप कह रहे हैं उसको और रोमांचक बनाने के लिए वो इनको फॉलो ऑन करा सकते, ज़्यादा चांसेस थे। अभी कुछ नहीं पता विराट कोहली का और टीम मैनेजमेंट का, हो सकता है कि फॉलो ऑन दे दे, पर पहले देखते हैं इनके दो विकेट बचे हैं वो कितनी जल्दी आउट होने
हम्म।
वो कौन लेगा सिद्धार्थ, आपको क्या लग रहा है जो आखिरी के दो विकेट हैं?
वाले हैं। Ashwin, एक Ashwin और एक अक्षर।
मतलब कुलदीप का खाता भी नहीं खुलने वाला।
मतलब आप कह रहे हैं कुलदीप का खाता खुलेगा नहीं?
आप आप देखेंगे कुलदीप को ना बॉलिंग करने को भी कम मिल रही है।
अच्छा ज्योत्सना,
हाँ हाँ, ये हम देख रहे हैं।
एज अ कैप्टन मुझे लगता है कि कॉन्फिडेंस देने के लिए कुलदीप को थोड़ी बॉलिंग लास्ट के दो विकेट बचे देनी चाहिए, ताकि वो एक या दो विकेट लें, जिससे सेकेंड इनिंग में वो ज़्यादा प्रभावी होंगे।
जी। हाँ।
और मेरा एक थोड़ा सा अलग बस सवाल है, इसको हम अगर वाइंड अप करने से पहले, देखिए सिद्धार्थ, मैं एक चीज़ बहुत जानना चाहता हूँ आपसे कि जब लंच होता है, टी होता है, आप खुद क्रिकेटर रहे हैं तो एक क्रिकेटर जो होते हैं लंच में क्या खाते हैं, जो जो चाय का समय होता है उसमें क्या ये लोग चाय पीना पसंद करते हैं, थोड़ी सी वो भी दर्शक हमेशा से जानना चाहते रहे हैं क्योंकि उन्हें dressing room में जाने का मौका नहीं मिलता कभी भी।
हाँ। जी। अच्छा, इसी में एक सवाल और मैं जोड़ देती हूँ, क्या खाने पीने के साथ स्ट्रैटेजाइज भी करते हैं?
देख, बिल्कुल करते हैं।
हाँ।
एक जैसे ही जाते हैं तब कुछ बात होती है, तब उन्होंने सेशन में क्या किया है उसके बारे में एक छोटी सी पेप टॉक होती है, जो बाहर बैठे हैं सपोर्ट स्टाफ कोचेज बैठे हैं वो बताते हैं, और जब वो दोबारा ग्राउंड के अंदर जाने वाले होते हैं तब एक बार दोबारा उनको दोबारा समझाया जाता है, कप्तान भी समझाते हैं और कोच भी समझाते हैं। उसके बीच में जैसे आपने डाइट का या खाने पीने का पूछा, एक डाइटिशियन और अंदर इतना अच्छा सपोर्ट स्टाफ इंडियन टीम के साथ रहता है, वो सबको उसके हिसाब से, हर प्लेयर के हिसाब से एक डाइट प्लान बताता है।
हाँ जी। हम्म, मतलब
पर हमने ये भी देखा है कि आ, हो सकता है किसी खिलाड़ी को मना किया हो कि चाय आप कम पिया करो, पर उसको क्योंकि मैच में जाने से पहले अच्छा लगता है तो वो अपनी आदतों को बहुत कठिन होता है उनके लिए कंट्रोल करना, और कुछ कुछ वो ये जो चीट होता है ये कर लेते हैं खाने के हिसाब से।
हाँ। मतलब अच्छा खेल दिखाने के लिए अच्छा आहार भी बहुत ज़रूरी है, जैसा कि हम कहते हैं, और अच्छी ये जो ब्रेक्स होते हैं, चाहे लंच ब्रेक हो वैभव सिद्धार्थ, चाहे टी ब्रेक हो, तो उसमें खिलाड़ी अपना पूरा ध्यान रखते हैं, क्योंकि पूरे दिन आपको मैच खेलना है, एग्जॉस्ट नहीं होना है और परफॉर्मेंस आपको लगातार देनी है। बहरहाल इस चर्चा को यहीं समाप्त करते हैं। सिद्धार्थ आपका, वैभव आपका, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। हम अपने दर्शकों से फिर मुखातिब होंगे, उनसे फिर मुलाकात करेंगे तीसरे सेशन खत्म होने के बाद और, और बारीकियों से चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। सिद्धार्थ हमारे साथ होंगे, वैभव हमारे साथ होंगे।
साथ ही एक बार फिर आपको बता दें कि आप अपने फीडबैक्स, अपने कमेंट्स, अपने सजेशंस हमें हमारे पेज पर फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भेज सकते हैं। हमारा पेज IndiaTV Cricket के नाम से है और हम उस पर रिस्पॉन्ड करेंगे। बहरहाल फिलहाल आप लोग हमारे साथ जुड़े, इस चर्चा का हिस्सा बने, बहुत शुक्रिया।